Hello everyone, welcome back to my channel. जैसे कि मैं अपने इस चैनल पर आपके साथ स्किन केयर और हेयर केयर से रिलेटेड वीडियोस जो हैं वो शेयर करती हूँ, उसी तरह से आज भी आपके साथ हेयर केयर से रिलेटेड बहुत ही अमेजिंग remedy शेयर करूँगी। मैं आपके साथ वही remedy शेयर करती हूँ जो बिल्कुल जेन्युइन होती है, जिसका कोई रियली इफेक्ट होता है। आज की remedy premature greying hair की प्रॉब्लम को सॉल्व करने से रिलेटेड है। मैं आप, आपको एक हेयर ऑयल बनाना सिखाऊंगी जो आपकी इस प्रॉब्लम को दूर कर देगा। एज कुछ भी हो, चाहे किसी बच्चे को ये प्रॉब्लम हो रही है या किसी एल्डर एज के पर्सन को या टीनेजर को, सभी के लिए जो remedy है वो वर्क करेगी। एक्चुअली हमारे जो प्री मेच्योर ग्रेइंग हेयर की प्रॉब्लम है वो क्यों अराइज होती है, हमारे हेयर टाइम से पहले वाइट क्यों हो जाते हैं, उसका एक रीज़न होता है कि हमारी स्किन के अंदर जो एक स्किन पिगमेंट melanin होता है वो उसकी मात्रा जो है, उसकी अमाउंट जो है वो कम हो जाती है, जिसकी वजह से हमारे हेयर का जो कलर है वो फिनिश होना शुरू हो जाता है और वो ब्लैक कलर की बजाय ग्रे में कन्वर्ट होना शुरू हो जाते हैं। और या फिर एक दूसरा रीज़न ये होता है कि कैटलस नाम का जो की एंजाइम है वो हमारे स्किन रूट्स के अंदर जो आ, कम हो गया है प्रोड्यूस होना, उसकी अमाउंट कम हो गई है, जिसकी वजह से हमारे हेयर root के अंदर H two O two hydrogen peroxide की मात्रा इंक्रीज हो गई है, जिसकी वजह से हमारा जो हेयर का कलर है वो वाइट होना शुरू हो जाता है। और जो ये हमारा की एंजाइम है कैटलस, ये एच टू ओ टू को यूज़ करता है, तो उसकी क्वांटिटी कम हो जाती है। तो जो हेयर है अगर उस कैटलस बूस्ट हो जाए और एच टू ओ टू की क्वांटिटी कम हो जाए तो हमारे जो वाइट हेयर हैं दोबारा से ब्लैक होना शुरू हो जाएंगे। तो इन्हीं दो चीज़ों को ध्यान में रखते हुए मैंने आज एक कुछ जो इंग्रेडिएंट हैं उनको ऐसे कंबाइन करा है कि हम उस ऑयल को इस तरह से प्रिपेयर करेंगे कि हमारे हेयर root के अंदर melanin का प्रोडक्शन भी बढ़ जाए और कैटलस का भी। और उन्हीं इंग्रेडिएंट को लिया गया है जो इन दोनों चीज़ों को बूस्ट करते हैं। तो ज़्यादा देरी ना करते हुए मैं बताती हूँ इस ऑयल को बनाने के लिए आपको कौन-कौन से इंग्रेडिएंट की ज़रूरत है। पर ध्यान से देखिएगा इस वीडियो को, बिल्कुल स्किप मत कीजिएगा ताकि कोई भी स्टेप आपसे मिस ना हो जाए। बट उससे पहले अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं करा है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि आने वाले और अमेजिंग वीडियोस जो हैं हेयर केयर से रिलेटेड उनका नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो चलते हैं अब अपनी वीडियो की तरफ। आपने यहाँ पे दो तरह के ऑयल लेने हैं, एक आपने कोकोनट ऑयल लेना है, दूसरा आपने आलमंड ऑयल लेना है। जो कोकोनट ऑयल है ये हमारा बेस ऑयल है, इसकी क्वांटिटी आपको 400 ग्राम लेनी है और जो ये आलमंड ऑयल है ये हमें सिर्फ 2 टीस्पून ही चाहिए है। और एक चीज़ का ध्यान रखना है कि आलमंड ऑयल को हम किसी भी हीट प्रोसेस के अंडर नहीं लेंगे।
अब हमारे पास दूसरा जो इंग्रेडिएंट है वो है एक करी पत्ता और एक है रिच गुड्स, मतलब तुरई। तुरई वेजिटेबल्स में से एक ऐसा वेजिटेबल है जो कि हमारे मेलेनिन के प्रोडक्शन को बूस्ट कर देता है। इसके अंदर इतनी ज़्यादा पावर होती है। तो हमारे ऑयल का जो मेन इंग्रेडिएंट है वो है तुरई। अब यहाँ पे हमने करी पत्ता और तुरई दोनों को वॉश कर लेना है बहुत अच्छे से और वॉश करने के बाद इन्हें हमने सुखाना है और तुरई को छोटे-छोटे पीसेस में कट करके सुखाना है। तो आपने ये जो सुखाने का प्रोसीजर है वो धूप में बिल्कुल नहीं करना, आप इसको छाया में ही सुखाएंगे। दो या तीन दिन में ये बिल्कुल अच्छे से सूख जाएंगे और इनका पूरा मॉइस्चर निकल जाएगा। सुखाने का मतलब है इनमें बिल्कुल भी मॉइस्चर नहीं रहना चाहिए, क्योंकि जो ये ऑयल हम प्रिपेयर करेंगे ये आप फाइव टू सिक्स मंथ्स तक बना करके रख सकते हो, क्योंकि इसे बनाना भी टिपिकल है तो टाइम लगता है, तो आप इकट्ठा बना करके रख लीजिए इसे। तो अगर इसमें मॉइस्चर रह जाएगा तो ऑयल ख़राब हो जाएगा, इसलिए इनका प्रॉपर मॉइस्चर फिनिश हो जाना चाहिए। बट ये धूप में नहीं सुखाना और इन्हें हमें छाया में ही सुखाना पड़ेगा, तो इसलिए दो या तीन दिन आपको इनको सुखाने में लग जाएंगे। अब हमने सीड बेस्ड कुछ प्रोडक्ट लेने हैं, कुछ इंग्रेडिएंट लेने हैं, जिसमें आपको लौंग लेने हैं। आप लौंग यहाँ पे आठ या दस गिरी ले सकते हो और एक चम्मच आपको methi दाना लेना है, कलौंजी लेनी है एक चम्मच, और आपको कुछ थोड़े से आंवले लेने हैं, बहुत ज़्यादा नहीं लेने हैं। ये ड्राई आंवला है तो फाइव और सिक्स सेवन जो पीसेस हैं ड्राई आंवला के सफिशेंट रहेंगे इस ऑयल को बनाने के लिए। और इसमें से जो हमारा methi दाना है ये बालों के लिए, हेयर root को मजबूत करने के लिए अपने आप में ही अप्रोप्रिएट है। जो methi दाना है ये हमारे हेयर root में जो की एंजाइम कैटलस है उसकी प्रोडक्शन को बूस्ट करता है। जैसे तुरई melanin के प्रोडक्शन को बूस्ट करती है, इसी तरह से जो ये methi दाना है ये कैटलस नाम के की एंजाइम को प्रोड्यूस करता है। अब ये इंग्रेडिएंट जब कंबाइंड होंगे तो हमारी ये प्रॉब्लम बिल्कुल सॉर्ट आउट होने वाली है। अब हमें क्या करना है, जो हमने ये बेस ऑयल लिया, कोकोनट ऑयल, ये हमें, हमने चार सौ ग्राम लिया। तो अब हमने क्या करना है, हमने दो खाली कांच के जार लेने हैं। दो खाली कांच के जार ही लेने हैं, प्लास्टिक के जार आप बिल्कुल नहीं ले सकते। और एक जार में आपने तीन सौ ग्राम ऑयल जो है कोकोनट का वो फिल कर लेना है और एक सौ ग्राम जो ऑयल बाकी बचा है वो दूसरे कंटेनर में। अब आपने जिसमें तीन सौ ग्राम ऑयल है उसमें आपने ये सूखे हुए करी पत्ता और तुरई दोनों को डिप करके रख देना है। और जो ये बाकी के सीड्स हैं, जो लौंग हैं, आठ से दस पीसेस आप लौंग के लोगे, एक चम्मच आप मेथी दाने का और एक चम्मच कलौंजी का और फाइव टू सिक्स जो पीसीज हैं ये आपने आंवले के लेने हैं। तो इन सब चीज़ों को भी आप कांच के जार में डिप करके रख देंगे, जिसमें 100 ग्राम तेल जो है आपने डाला है। अब इसको भी बंद कर दोगे आप। अब इसे तीन या चार दिन रूम टेम्परेचर पे ही पड़ा रहने दीजिए। ये सीड और जो वो वेजिटेबल हमने डिप करी है, ये अपने आप में अपना एक्सट्रैक्ट उस ऑयल में छोड़ देंगे। इट मीन्स इन्फ्यूज इन्फ्यूजन करना है हमने ऑयल का। ये जो सीड्स हैं कुछ टाइम में इन्फ्यूज हो जाएंगे, बट इन्फ्यूजन पर्पज़ के लिए हम मोस्टली ऑयल को धूप में रख देते हैं, फिर छाया में ले आते हैं, लेकिन यहाँ पे हमने ऐसा नहीं करना है। हमने ये दोनों कांच के जार रूम टेम्परेचर में ही रखने हैं। तीन या चार दिन में जब आपको लगे हल्का आपके ऑयल का जो कलर है दोनों कंटेनर्स का चेंज हो गया है, तो अब आपने क्या करना है, एक लोहे की कढ़ाई लेनी है आपने। लोहे की कढ़ाई में आपने जो 300 ग्राम ऑयल है जिसमें आपने तुरई को डिप करा है, उस ऑयल को आपने लो फ्लेम पे पकाना है। बिल्कुल लो फ्लेम पे ही आप पकाइएगा उसे, वो अच्छे से ब्राउन हो जानी चाहिए। और जो थोड़ा बहुत भी उसका मॉइस्चर अगर सुखाने के बाद भी देखो थोड़ा तो रहेगा, वो उसको पकाने से प्रॉपर फिनिश हो जाएगा। और जब वो तुरई पक जाएगी तब आपने ये 100 ग्राम वाला जो कंटेनर है उसका ऑयल इन सीड के साथ उसमें मिक्स कर देना है। उसे भी पाँच या दस मिनट के टाइम के लिए पकाना है। एक्चुअली हमने ये सीड पहले क्यों नहीं डाले, क्योंकि सीड बहुत ज़्यादा अगर पकेंगे, जैसे तुरई को पकाना पड़ा तो ये जल जाएंगे। तो हमने इनका एक्सट्रैक्ट तो ऑलरेडी ऑयल में आ चुका है, तो इन्हें हल्का ब्राउन होने तक ही इन्हें पकाना है। तो हमने जब तुरई बिल्कुल अच्छे से उस ऑयल में पक जाएगी, तो अभी थोड़ा टाइम है ऑयल को और पकने में, तो ये विद सीड हमने ऑयल उसमें मिक्स कर देना है। पाँच या दस मिनट फिर उस ऑयल को चलाइएगा। जब ये पूरे सीड आपको देखेंगे ये पक गए हैं, तो लास्ट में जो करी पत्ता है जो हमने अलग से रखा था, जिसे हमने उस 400 ग्राम के सीड में नहीं डिप करा था, उस करी पत्ते को डाल देना है। करी पत्ता हमने लास्ट में इसलिए डाला है ताकि ये बिल्कुल ब्लैक हो जाता है अगर हम इसे शुरू में ही डाल देते, तो लास्ट में हमने इसको डालना है ताकि इसका एक्सट्रैक्ट ऑयल में आ जाए और ये हल्का सा ब्राउन हो जाए बस। उसके बाद आपने गैस जो है वो बंद कर देनी है और उस ऑयल को ठंडा होने के लिए रख देना है। जब वो ऑयल ठंडा हो जाए तो आपने उसे कांच के कंटेनर में ही छान लेना है किसी स्ट्रेनर की हेल्प से। और उसमें अब आपने एक लास्ट स्टेप जो फॉलो करना है, जो मैंने बताया था कि आलमंड ऑयल आपने दो चम्मच लेना है, पर उसे आपने किसी हीट प्रोसेस में नहीं लेना। तो जब हमारा ऑयल ठंडा है तो वो दो चम्मच ऑयल उसमें मिक्स करके अच्छे से हिला देना है।
और अब ये आपका जो ऑयल है प्री मैच्योर ग्रेइंग हेयर की प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए रेडी है। आपको इसको वीक में टू टाइम तो ज़रूर ही अप्लाई करना है अपने हेयर रूट्स पे, बिल्कुल अच्छे से अप्लाई कीजिएगा। और जैसे कि आपने जिस दिन हेयर वॉश करना है उससे एक दिन पहले इसको अप्लाई कीजिए, अच्छे से मालिश कीजिए और नेक्स्ट डे हेयर वॉश कर लीजिए। वीक में टू टाइम ये ज़रूरी है, जो लोग थ्री टाइम कर सकते हैं वो बहुत अच्छी बात है। मैं यहाँ ये नहीं कहती कि जी आपने वन टाइम ऑयल अप्लाई करा या टू टाइम और आपके हेयर जो है वो ब्लैक हो जाएंगे, बिल्कुल ऐसा नहीं होने वाला। आप इस ऑयल को लगाना शुरू करोगे तो एक या दो महीने के अंदर आपको रिजल्ट मिलना स्टार्ट हो जाएगा। आपके जो आगे बढ़ने वाले हेयर हैं जो वाइट हो रहे हैं वो तो स्टॉप हो जाएंगे, क्योंकि आपके इस ऑयल की मालिश से ही आपके जब ये एब्जॉर्ब होगा स्कैल्प के अंदर तो मेलेनिन और कैटलस दोनों ही बूस्ट हो जाएंगे। जैसे ही वो बूस्ट होएंगे तो तब उसकी बूस्ट होने की वजह से आपके जो हेयर का कलर है वो चेंज होना स्टार्ट हो जाएगा। देखिए, ओवर एज होने वाले जो पर्सन होते हैं उनके हेयर ब्लैक नहीं होंगे, जो एजिंग प्रोसेस से ही हैं। प्री मेच्योर का मतलब है टाइम नहीं है हेयर वाइट होने का, लेकिन हेयर फिर भी वाइट हो गए हैं। जैसे पाँच छः सात साल के बच्चे के हो जाएं, दस साल के बच्चे के हो जाएं या टीनेजर्स के या थर्टी प्लस लोगों के हो जाएं, वो बिल्कुल जो हेयर है उन पे ये इतना अच्छा वर्क करेगा कि वो दोबारा से ब्लैक हो जाएंगे। लेकिन आपको पेशेंस रखनी पड़ेगी और इसे अडॉप्ट भी करना पड़ेगा। मोस्टली लोग ऐसे ही करते हैं, एक दो बार अप्लाई करा फिर छोड़ दिया, फिर अप्लाई करा छोड़ दिया, तब भी ऐसा नहीं करना तो नहीं ये remedy वर्क करने वाली। बिल्कुल पेशेंस रख के इसे रेगुलर अडॉप्ट कीजिए, ये मिरेकल वर्क करती है ये remedy. और अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा, नॉलेजेबल लगा और आपको पसंद आया तो इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स को शेयर ज़रूर कर दीजिएगा, लाइक का बटन भी दबा दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। सब्सक्रिप्शन बिल्कुल फ्री होता है, लेकिन आप वीडियो देख लेते हो लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते हो। अगर आप चाहते हो ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ आपको डेली मिलें तो आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.